हलो गाइज, वेलकम, कैसे यार? यार, लाश्ट क्लास में बच्चे हमने आपको पड़ाया था Higher Purchase System का Practical Problem No.2 solve किये थे लाश्ट क्लास में हमने आपको Higher Purchase System का Practical Problem No.2 solve किये थे आज के क्लास में मैं आपका Higher Purchase System का Practical Problem No.3 और 4 solve करूँगा आज के क्लास में practical problem number 3 और 4 solve करेंगे और आपके देखिए यह स्क्रीन पे practical problem number 3 दिख रहा है clear यह practical problem 3 number अगर आपके पास SM सुकला का book है तो write down आप वहां से कर लिजिए SM सुकला के book को नहीं follow कर रहे हैं किसी और writer के book को follow कर रहे हैं concept तो clear होगा ना same concept पर किसी भी writer के question solve होगे त्यार इस question को write down कर लिजिए चलिए देखिए मैं इस question को हाँ भची ध्यान दीजिएगा यह आपका question ने cash price आपने लिखा है 16,340 given था down payment नहीं था down payment आपके इस question में नहीं दिया हुआ है question number 3 में down payment given नहीं है down payment आज कल यार offer हो गया ना zero down payment पे कोई सम्वान अपने घर को लेके चले ते यहां पे down payment नहीं था first installment आपका 6000 दे रखा है second installment आपका 6000 है और third installment आपका 6000 का interest आपका 5% पर एनम है और depreciation आपका 25% पर एनम दिया हुआ है interest आपका 5% पर एनम है और depreciation आपका 25% पर एनम दिया हुआ ठीक है चलिए देखिए इस question में सबसे पहले additional method है या subtraction method है हम पहले वह find out करते हैं देखिए बचिए test price आपका given है 16,340 रुपया 16,340 दिया हुआ ठीक है बात करें आपका down payment जो दिया हुआ है वह नहीं है first installment आपका 6,000 second installment आपका दिया हुआ है 6,000 third installment आपका दिया हुआ है 6,000 तो यहां पे total आपका हो जाएगा 18,000 अब देखिए कि cash price जब आपका 16,340 का है और यहां पे तीनों installment को जोड रहे हैं दाउन पेमेंट कुछ नहीं है लेकिन फिर भी सिर्फ इंस्टॉलमेंट 18,000 का हो गया जादा हो गया न तो यहां आपका सब्स्ट्रेक्शन मेथड को फॉलू करेगा कौन सा मेथड सब्स्ट्रेक्शन मेथड को फॉलू करेगा चलिए सॉल करते हैं ध्यान दिजेगा हाँ गैज चलिए ध्यान दिजे बचे यहां पे मैंने आपका कैस्ट प्राइस आपका बना दिया कॉलम इंट्रेस्ट का कॉलम और इंस्टॉलमेंट का कॉलम या बरकिंग नोट आफ इंट्रेस्ट इसको हम लोग लिख सकते calculation of interest, calculation of interest, clear, अब देखिए, cash price आपका यहाँ पे 16,340 था, 340, clear, आपका interest दिया हुआ था 5%, down payment यहाँ पे minus नहीं करेंगे, क्यों? यार, down payment तो given ही नहीं न, तो down payment नहीं जोत नहीं minus करेंगे, direct इसका निकालेंगे, 16,340 का 5%, यहाँ पे यहाँ आगिया आपका 817, ठीक है? और जैसा कि हमको पता है कि आपका installment में interest सामील है, installment में interest सामील है, तो यहाँ पे आपका installment था, आपका 6000 का, 817 आपका interest हो गया, ठीक है? तो हम लोग यहाँ पे 6000, minus 817, 5183, cash price इसमें सामील था, 5183 का, clear? अब यहाँ पे 5183, minus कर देंगे, 11157, यहाँ आपका निकल गया, 11157 का 5% आपका आज आएगा, 557, 557, और यहाँ आपका installment वाला 6000 हमने लिख दिया, 557 आपका हो गया, यहाँ 5443 आपका cash price इसमें कल गया, सेकेंड वाला, ठीक है? अब यहाँ पे आपका 5443, minus करेंगे, 5714, ठीक है, 5714 आगया, ठीक है, तीन ही installment था, लास्ट वाला installment में direct minus कर देंगे, 6000 में 5714, minus कर देंगे, 286, किलियर, यहाँ तक आपका calculation of interest हो गया, calculation of depreciation काई working note निकाल दे रहे, ध्यान दीजेगा, हाँ बचे, depreciation अब आगे निकालते हैं, ध्यान दीजेगा, और depreciation हमेशा cash price पे निकलेगा, depreciation किस पे निकलेगा, cash price पे निकलेगा, चलिए ध्यान दीजेगा, यहाँ पे आपका working note of depreciation हम कर दे रहे हैं, क्लियर ते आखा पे आपका 16,340 था और डेप्रिसियेशन का पर्षेंटेश 25 पर्षेंट था फर्स्ट यर में 25 पर्षेंट डाइरिक निकाल देंगे 4085 सेकेंड यर का बात करेंगे तो 16,340 में 4085 को माइनस करेंगे यह आजाएगा डेप्रिसियेशन बराबर 12,255 का 25 पर्षेंट निकाल देंगे 3063 आजाएगा ठीक है? अब यहाँ पे थाड यर निकालने हैं तो थाड यर में हम पहले जाएगे तो 12,255 माइनस 3063 9192 आजाएगा और इसका डेप्रिसियेशन निकालेंगे था डियर में 9192 का 25% 2298 आजाएगा के लिए यहाँ तक आपका पूरा कल्कुलेशन आप इंट्रेस्ट और कल्कुलेशन आप डेप्रिसियेशन आपका कम्प्लेट हो गया चले बच्चे ध्यान देते हैं आगे थोड़ा सा यार जर्नल इंट्री भी करने बोल रहा था और जर्नल इंट्री भी हम लोग करते हैं पर्चिजर के बुक में और वेंडर के बुक में दोनों में बोल रहा है पार्टी के बुक में इंट्री करने के लिए लास्ट क्लास भी हमने जो कोशन बताया था दो नमबर उसमें भी हमने दोनों पार्टी के बुक में इंट्री करना था इस कोशन भी में कर रहा हूँ प्रिध्यान दीजेगा यहां गैस देखें यहां जर्नल इंट्री में चलते बच्छे पहले इलियर में आपका एसेट अकॉंट डेविट इंट्रेस्ट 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 इंट्री करते हैं इंट्रेस्ट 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 इंट interest account डेट to higher vendor account assets वाले में मैंने लिखा 5443 interest वाले में लिखा total 6000 का higher vendor account डेट to bank account 6000 6000 हो गया depreciation account डेट to assets account 3063, 3063 clear, 4th साल में आपका interest यह रहा, depreciation यह रहा और profit and loss आपका यह रहा, clear यह आपका second year का entry complete हो गया, चले 3rd year में चलते हैं दीजेगा, हाँ यह आपका third year का entry हो गया assets account डेट, interest account डेट to higher vendor account, clear assets वाले में 5714, interest वाले में 286 और total 6000 का higher vendor, ठीक है higher vendor डेट to bank account आपका 6000 6000 हो गया depreciation account डेट to assets account में आपका यह हो गया 2298, 2298 जो third year का depreciation था और profit and loss to interest to depreciation हमने interest और depression ट्रांसफर किया और इन दोनों को sum करके मैंने यहाँ पे लिख दिया यहाँ तक आपका purchaser के book में entry complete हो गया purchaser के book में entry complete हो गया और लग रायर की हमारा channel video आपके लिए helpful है आपको एक job में help हो जाएगे concept समझ में आ रहा है यार प्लीज subscribe कि ज़्यादा से ज़्यादा friend तक share करें हर एक friend तक share करें जिसे जरुवत है जो commerce का है इसी के भी ऐसे phone में नहीं दिखाए देना चाहिए यार हर किसी को पास सुना चाहिए ठ्याद दिजिए vendor के book में इंट्री करते हैं यार देखिए आपका vendor के book में फर्स्ट इयर का इंट्री देखिए यार हमने vendor का नाम नहीं लिखा है ठीक है मतलब पर्चिजर का नाम नहीं लिखा है यहाँ पर्चिजर लिख दिए हैं तो आप cash account डेट डेट विख दिए होगा यहाँ तीन इंट्री आपका फर्स्ट इयर में होगा ठीक है डाउन पिमेंट का इंट्री इसलिए नहीं हुआ क्यों है आर डॉक्मेंट तो लिया नहीं था और second year और third year में बस यहाँ दो इंट्री होगा जैसे second year का आपका इसका interest क्या था देखी दा second year और third year मैं इसी में कर दिताओ second year तो second year में अगर बात करें तो purchase rate quantity to interest account second year का interest था 558 और यहाँ पे 6000 हो जाएगा एक interest चुट गया और interest को profit and loss अकॉंट में transfer करने वाला तो यहाँ पे आपका interest account debit to profit and loss account यहाँ भी आपका 558 हो जाएगा 558 हो जाएगा ठीक है मतलब यहाँ पे आपका 3 entry first year भी 3 entry होता यहाँ भी 3 entry होगा अब third year का बात करें अगर यहाँ पे third year का करें तो third year में आपका purchase rate quantity to interest account यहाँ पे change कर देगे आपका 285 या 86 जो आपका है 86 286 यहाँ हो जाएगा cash account पर्चिजर रेकॉंट इंस्टॉलमेंट जो था वो 6000 का ही था और यहाँ पे आपका हो जाएगा 286 clear यहाँ पर्चिजर और वेंडर दोनों के बुक में entry यार complete आप अच्छे से कर लीजेगा एची बता रहे बच्चे देखिए अगर लग रहा है कि वीडियो helpful है समझ में आ रहा है concept clear हो रहा है first year का, second year का, third year का यार सारा subjects आपको मिल रहे हैं helpful होगा बहुत सारे students को जरुवत है kindly share करें आपकी ग्रूप में अगर आप वीडियो को watch कर रहें अपने फ्रेंड तक पहुंचाएं उनको भी share करें जिनको भी जरुवत है share कीजिए